भोजपुरी इंडस्ट्री में आप दिनेश लाल यादव निरहुआ और पवनसिंह की जोड़ी को राम और भरत की जोड़ी भी कह सकते हैं। राम और भरत की इसलिए क्योंकि इनके रिश्तों में भाई जैसा प्यार है, सम्मान है। अगर निरहुआ पवन के लिए कुछ कहते हैं या पवन निरहुआ के लिए कुछ कहते हैं तो वो दिल से कहते हैं, वो उसमें अपना दिमाग यूज नहीं करते, क्योंकि इनके रिश्तों में कोई बनावटपन सामने से भी नजर नहीं आती। ये दोनों एक दूसरे के काम को और एक दूसरे की स्टारडम को भली भांति समझते हैं। अभी हाल ही में दिनेश लाल यादव निरहुआ ने यूट्यूब के एक चैनल को इंटरव्यू देते हुए पवन और अक्षरा के मामले में कुछ खुलासे किए। खुलासे ऐसे नहीं है जो आपको सनसनीखेज कर देंगे, लेकिन इंडिकेशन उस तरह की है। दिनेश लाल यादव निरहुआ यहाँ कहते नजर आए हैं कि पवनसिंह कभी जब भी मेरे साथ दो फिल्मों में काम किए हैं, मैंने उनका बदमिजाज होना या यूं कह लें कि किसी औरतों के साथ बदसलूकी करना कभी नहीं देखा है। वो मेरे साथ बड़े ही प्यार से काम करते हैं और वो मुझे अपना बड़ा भाई मानते हैं और मेरा उतना सम्मान करते हैं, मैं भी उनका उतना ही सम्मान करता हूँ। जब रिपोर्टर ने ये पूछा कि AKSHRASINGH के साथ जितनी जातियां हो रही हैं, एक औरत होते हुए इतनी जातियां जो AKSHRASINGH पे हो रही है, क्या वो सही है, तो दिनेश लाल यादव निरहुआ ने तुरंत कहा कि ये बिल्कुल सही नहीं है कि कोई भी औरत किसी की इतनी चीजें सहे। यानी कि कहीं ना कहीं दिनेश लाल यादव निरहुआ को ये पता है कि AKSHRASINGH जैसी बड़ी स्टार अगर कुछ कह रही है तो बातों में तो दम है, बगैर सिर पैर के बात तो AKSHRASINGH करेंगे नहीं, चाहे जो भी हो, भले ही पवनसिंह के साथ उनका जो भी कुछ लेना देना रहा हो, लेकिन एक बात तो श्योर है कि AKSHRASINGH जो कुछ भी कह रही हैं, भले ही उसमें हंड्रेड परसेंट सच्चाई न हो, लेकिन बातें सच लगती जरूर है, कुछ परसेंट की सच्चाई तो उसमें जरूर नजर आती है। एक बात यहाँ पर दिनेश लाल यादव निरहुआ ने बड़ी ही पते वाले की है। पते वाली ये की है कि बीजेपी में अगर कोई भी दोषी सांसद या स्टार प्रचारक कोई भी हो या बीजेपी का नेता हो, कोई भी हो, अगर उसमें वो दोषी पाया जाता है किसी भी गुनाह में, किसी भी एलिगेंस में, तो उस पर कार्रवाई होती है, उसे पार्टी से निष्कासित कर दिया जाता है। और यहाँ तो आपको बता दें कि पवनसिंह पे बड़े-बड़े आरोप AKSHRASINGH ने लगाए हैं। पवनसिंह का माइनस पॉइंट यही है कि पवनसिंह ने अभी तक अपना पक्ष नहीं रखा है।
यहाँ पर निरहुआ ये बात भी कहते नजर आए कि वो पवन सिंह को क्लीन चिट नहीं देंगे। उनका क्लीन चिट वाला जो बयान है वो मीडिया में गलत गलत ढंग से उठाया जा रहा है, लेकिन आप अगर उस इंटरव्यू को सुनेंगे तो आप रिलेट कर पाएंगे कि पवन सिंह के बारे में किस बात पर उन्होंने ये कहा है। उन्होंने ये कहा है अगर कोई भी गुनहगार होता है तो उसे क्लीन चिट नहीं दी जाती जब तक वो अपना पक्ष न रखे, जब तक वो अपने आप को बेकसूर न साबित करे। तो ये बयान उनका इस लहजे में है, न कि इस लहजे में कि वो पवन सिंह को दोषी ठहरा रहे हैं, क्योंकि पवन सिंह ने जब अपना पक्ष रखा ही नहीं तो दोषी किस बात के। खैर, पवन अक्षरा के जो झगड़े हैं वो लगातार एक हफ्तों से मीडिया की सुर्खियां बने हुए हैं। ये बात अच्छी है कि काफी दिनों बाद भले ही निरहुआ सामने आए, लेकिन पते की बात कह गए। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।